हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रही हूँ एक और नई डिज़ाइन का doormat. इससे आप टेबल मैट भी बना सकते हैं और पूजा का आसन भी बना सकते हैं और इसको आप पुरानी साड़ी और चुन्नी से भी बना सकते हैं। यहाँ पे मैं वूल से बताऊंगी आपको। तो देखिए, सबसे पहले मैं यहाँ पे क्रीम कलर से फंदे डालूंगी। ये देखिए, इस तरह से फंदे बिल्कुल मैं सिंपल ले रही हूँ। तो देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, ये देखिए दस। दस फंदे मैंने लिए। अब देखिए यहाँ पे हम दस फंदे रेड कलर से लेंगे और वूल को छोटा रखेंगे क्योंकि हमें सिर्फ दस फंदे ही डालने हैं इसके। तो यहाँ से देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। ये देखिए, अब देखिए इस वाले कलर से हम दस फंदे लेंगे। ये देखिए इस तरह से, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। ये देखिए, यहाँ पे हमने तीनों कलर से फंदे ले लिए हैं इस तरह से। और फंदे आपको पेयर के हिसाब से चाहिए। तो यहाँ पे हमने दस दस फंदे लिए हैं, तो तीस फंदे मेरे पास हो गए। आप बीस बीस फंदे भी ले सकते हैं, जितनी आपको ये चौड़ाई चाहिए उस हिसाब से आपको फंदे इसमें लेने हैं। फंदे आपके पेयर के हिसाब से ही होने चाहिए। अब देखिए, हम यहाँ से फर्स्ट रो इसकी बुनना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ से हम इस फंदे को उतार लेंगे। ये आप बुनिए तब भी कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से देखिए, ये दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। नौ फंदे हमने बुन लिए। एक फंदा हम रेड से बुनेंगे और देखिए इसको हम ऐसे रखेंगे और यहाँ से हम रेड कलर से ऐसे एक फंदा बना लेंगे।
उसके बाद देखिए ये दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस और देखिए ये ग्यारह। ग्यारह फंदे हमने बुन लिए। अब एक फंदा हम इधर से क्रीम वाले में से रेड से बुन लेंगे। तो हमने ऐसे देखिए अब रेड वाले फंदे बढ़ेंगे, एक इधर से हमने करा, एक इधर से कर लेंगे। तो यहाँ से देखिए इस तरह से ये कर लिया। उसके बाद हम ये क्रीम कलर से ही बुनेंगे। यहाँ से देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। ये देखिए नौ फंदे हमने बुन लिए। ये देखिए फर्स्ट रो कंप्लीट होती है। अब हम इसको पलट लेंगे। अब देखिए यहाँ पे जो जैसा है उसको हम वैसे ही बुन लेंगे। ऐसे देखिए इस रो में हमें कुछ नहीं करना है, सीधे तरफ से हम इसको जो जिस कलर के फंदे हैं उनको हम वैसे ही बुनेंगे। ये देखिए इसको ऐसे क्रॉस कराना है, इसको आगे लाना है रेड को। और यहाँ पे देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। ये देखिए इस तरह से हम इसे ऐसे करेंगे, इसको आगे लाएंगे। तो यहाँ से देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और नौ। ये देखिए इस तरह से दूसरी रो सीधे तरफ से भी ये कंप्लीट हो गई। ऐसे देखिए अब देखिए हम यहाँ से पलट लेंगे और इसको हम उतारेंगे, बूल अपने तरफ करेंगे। यहाँ से ये दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, आठ फंदे बुने मैंने। अब हम एक फंदा फिर से ग्रीन वाला जो है उसको हम रेड कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए रेड के फंदे बढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह और देखिए एक ये क्रीम वाला रेड बना लिया तो चौदह। अब इधर के फंदे हम ऐसे ही बुनेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, आठ फंदे हमने बुन लिए। ये देखिए इस तरह से ये डिजाइन यहाँ पे डल रही है।
अब देखिए हम सीधे तरफ से जो जैसा है उसको वैसे ही बना लेंगे। तो यहाँ पे हम सीधे तरफ से इसको कंप्लीट करके फिर आपको आगे का दिखाते हैं। ये देखिए सीधे तरफ से हमने रो कंप्लीट कर ली। अब देखिए हम एक एक फंदा इधर से रेड बनाते हुए, एक एक फंदा क्रीम वाला रेड बनाते हुए, यहाँ पे ये पांच फंदे रह जाएंगे। ये देखिए एक दो तीन चार पाँच और पांच इधर रह जाएंगे। अभी हमने दो फंदे कर लिए हैं इधर से और दो इधर से, तीन और करेंगे। उसके बाद हम आगे का दिखाएंगे। सेम तरीके से बनाना है आपको, तो हम इतना करके फिर दिखाते हैं आपको। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको बना लिया है। यहाँ पे हमारे पास क्रीम के पांच फंदे रह गए, पांच फंदे यहाँ पे ग्रीन के रह गए। और देखिए ये वाले फंदे टोटल हमारे पास बीस हो गए, क्योंकि पांच फंदे इधर से बढ़ गए, पांच फंदे इधर से बढ़ गए। अब देखिए हम कलर चेंज करेंगे, तो जो ग्रीन वाला है, ये वाला जो ग्रीन से बना हुआ है उसको हम रेड से बना लेंगे, और रेड बना हुआ है उसको हम क्रीम से बनाएंगे, क्रीम बना हुआ है उसको ग्रीन से बनाएंगे। तो इस तरह से हमें ये चेंज करना है। तो देखिए यहाँ पे हम ये रेड वाला जो है इनको हम ऐसे एक दो तीन चार पाँच, पांच फंदे हमने ये कर लिए। अब देखिए इसको हम ऐसे ले आएंगे यहाँ से, ये देखिए इस रो में ऐसे देखिए एक दो तीन, और इसको हम इसके साथ ऐसे कर देंगे ताकि धागा बड़ा ना रहे पीछे साइड से। चार पाँच छः सात ऐसे आठ नौ दस ग्यारह, और ग्रीन वाले को हम साथ में ले आएंगे ऐसे बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस। ये देखिए बीस फंदे हमने बना लिए। अब देखिए ये क्रीम, क्रीम कलर के फंदे हैं, उनको हम ग्रीन से कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से ये कलर चेंज करते हुए जाएंगे। यहाँ पे जो ग्रीन थे उनको हमने रेड किया, रेड को क्रीम कर लिया और क्रीम वाले को ग्रीन कर दिया इस तरह से। ये देखिए यहाँ पे ये पांच फंदे हो गए। अब देखिए यहाँ से हम इस रो को पूरा कंप्लीट करेंगे, जो जैसा कलर है तो हम इसको कर लेते हैं। ये देखिए इधर से मैंने ये रो पूरी कर ली। अभी देखिए हम इस साइड से एक एक फंदा बाहर के साइड ले जा रहे थे, ऐसे कम कर रहे थे ये वाले फंदे। अब देखिए हम ये वाले फंदे जो इधर के हैं उनको हम अंदर के साइड से एक एक फंदा लेते हुए जाएंगे। इधर से ये वाला फंदा ले लेंगे और इधर से ऐसे, तो ये अंदर के साइड को ऐसे आ जाएगी। तो यहाँ पे ये हमारे पास दस फंदे रेड के हो जाएंगे और दस फंदे ये ग्रीन के। तो यहाँ पे देखिए बस इसी तरीके से इसको चेंज करते हुए बनाना है आपको। तो यहाँ पे अब देखिए पांच फंदे मैंने बुन लिए, एक फंदा हम ये क्रीम वाला बना लेंगे रेड से ऐसे। ये देखिए तो छह फंदे हो गए मेरे पास। अब हम बाकी फंदे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह। ये देखिए अठारह फंदे हमने बुने। अब हम एक फंदा इसको हम ऐसे कर लेंगे, एक ग्रीन का कर लेंगे ऐसे। ये देखिए इस तरह से देखिए, तो ये डिज़ाइन यहाँ पे ऐसे आ जाएगी। देखिए अंदर के साइड। अब हम यहाँ से देखिए ये रो कंप्लीट करेंगे। ये देखिए मैंने सीधे तरफ से रो कंप्लीट कर ली। अब देखिए यहाँ से हम इस फंदे को उतारेंगे बूल अपने तरफ। ये देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छः और देखिए एक, सात, यहाँ से एक फंदा कर लिया। उसके बाद हम देखिए ऐसे ही बुनेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। सोलह फंदे बुने। एक हमने इधर से ये ग्रीन कर लिया ऐसे, और ये रो हम ऐसे ही बना लेंगे पूरी इस तरह से। ये देखिए, तो देखिए इस तरह से हमने ये कर लिया। अब इधर से हम पूरी रो उल्टा बुनेंगे और उसके बाद देखिए ये देखिए तीन और तीन छः सात। अभी हम तीन फंदे इधर से और करेंगे, तीन इधर से, तो दस फंदे हो जाएंगे। दस फंदे हमारे सेंटर में बचेंगे जैसे हमने यहाँ पे स्टार्टिंग में लिए हैं। तो इतना करके फिर आगे का हम दिखाते हैं। ये देखिए इस तरह से अब मेरे पास फिर से दस दस फंदे हो गए। अब देखिए फिर से हम इनको कलर चेंज करेंगे। तो जो रेड वाला है उसको हम क्रीम से बनाएंगे, क्रीम वाला है उसको हम ग्रीन से बनाएंगे और ग्रीन वाला है उसको हम रेड से बनाएंगे। तो देखिए हम रेड वाला यहाँ से क्रीम कलर से बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से ये दस फंदे हम क्रीम से बनाएंगे। दो, तीन और देखिए चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। ये देखिए दस बना लिए। अब देखिए हम ये वाले क्रीम वाले ग्रीन से बनाएंगे। यहाँ से दूसरी कली स्टार्ट हो रही है, इसको हम थोड़ा सा आगे तक दबा दें।
ऐसे इस तरह से। अब देखिए ये ग्रीन वाले जो है उनको हम रेड से बना लेंगे। ऐसे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ और देखिए दस। इस तरह से देखिए, ये देखिए इस तरह से इसको बना के कंप्लीट करना है। अब यहाँ से देखिए ये दूसरी ये वाली कली स्टार्ट हो रही है, तो यहाँ से अब हम एक एक फंदा इससे ग्रीन से बढ़ाएंगे दोनों तरफ से। यहाँ पे जब पांच फंदे रह जाएंगे जैसे हमने यहाँ पे किए हैं, उसके बाद हम ये कलर ऐड कर लेंगे। तो इस तरह से हम यहाँ पे तो देखिए ऐसे ही हम ये सेंटर वाली चार डिजाइन डाल के कंप्लीट करेंगे। आपने जितनी चौड़ाई ये यहाँ पे रखी है उसी के हिसाब से आपको इसकी लंबाई रखनी है। तो हम चार डिजाइन डालने के बाद सभी फंदे आगे से हम क्लोज कर देंगे और ये doormat बन के कंप्लीट हो जाएगा। तो हम बना लेते हैं, फिर आगे का दिखाते हैं।
ये देखिए इस तरह से मैंने ये चार डिजाइन बना के कंप्लीट कर ली हैं। एक, दो, तीन, चार। आप अपने हिसाब से इसकी लंबाई कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ से ये रो पूरी हो गई और डिजाइन ये कंप्लीट हो गई। अब हम इन फंदों को सभी को बंद कर देंगे। तो यहाँ से देखिए जो जैसे कलर से है उसको हम वैसे ही बंद करेंगे।
ये देखिए यहाँ से हम पहले रेड कलर के दो फंदे लेके एक करेंगे, फिर से दो फंदे लिए उनको एक कर दिया ऐसे। ये देखिए इस तरह से यहाँ तक हमने कर लिया। अब देखिए यहाँ से हम ये क्रीम कलर से बंद करेंगे ऐसे। इसी तरीके से हम जब यहाँ पे पहुंचेंगे तो यहाँ से ये ग्रीन कलर से बंद कर देंगे।